हेलो, आज हम लोग देखेंगे अष्टांग हृदय सूत्र स्थान Chapter 1। जो Chapter 1 है, जो Chapter 1 का नाम है आयुष कामनीय अध्याय, इसको आज हम लोग देखेंगे। तो इस पे जो फर्स्ट जो श्लोक है वो क्या है, मंगल आचरण। मतलब मंगल आचरण मतलब क्या है, जो ये अष्टांग हृदय जो सूत्र स्थान जो Vagbhat ने लिखा है, सबसे पहले अपने जो भी वैद्य अपने गुरुजनों का सबसे पहले नमस्कार किया है। तो जो फर्स्ट श्लोक है वो उसी के बारे में है। फिर हम लोग यहाँ पे सीधे डायरेक्ट चलते हैं थर्ड सेकेंड श्लोक, सॉरी सेकेंड श्लोक। सेकेंड श्लोक ये जो बोल रहा है कि आयुर्वेद का महत्व। आयुर्वेद का महत्व का अर्थ होता है कि आयुर्वेद की महत्व क्या है। हम लोग एक श्लोक देखते हैं आयुर्वेद का प्रयोजन, जो यो खलु आयुर्वेद प्रयोजनम स्वास्थ्य से स्वास्थ्य रक्षणम, वो आयुर्वेद का प्रयोजन है। प्रयोजन का अर्थ होता है कि उसका क्या एम है, इसका एम क्या है, मकसद क्या है, मतलब प्रयोजन का मकसद। लेकिन ये जो श्लोक है ये क्या है, आयुर्वेद का महत्व है। आयुर्वेद का महत्व, आयुर्वेद की व्याख्या बता रहा है। तो ये क्या है, जिस धर्म अर्थ और सुख की प्राप्ति एकमात्र साधन आयु है। आयु का मतलब हम लोग अगर जिंदा है, अगर हम लोग जिंदा है तभी हम लोग जो धर्म होता है, जो सुख होती है, जो अर्थ होती है, उसको हम लोग भोग सकते हैं। तो अगर जिंदा है, आयु है, तो हम लोग जो भी धर्म अर्थ काम मोक्ष जो भी चीज़ होता है वो करेंगे। मतलब इस आयु का जहाँ पर व्याख्या किया गया है उसको हम लोग आयुर्वेद बोलते हैं। आयु प्लस वेद आयुर्वेद होता है। तो यहाँ पर बताया गया आयु बहुत ही जरूरी चीज़ है और जिस आयु का जहाँ पे वर्णन है उसको हम लोग आयुर्वेद कहते हैं। अब इस यहाँ पर एक यहाँ पे श्लोक देखने को मिलता है, ये चरक का श्लोक है, ये Vagbhat का श्लोक नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक यहाँ पे हम लोग देखते हैं कोई भी संहिताएं पढ़ते हैं तो उसमें देखते हैं विमर्श लिखा रहता है। विमर्श का अर्थ होता है ये जो श्लोक जो संहिता का है उसका व्याख्या जो राइटर है, जो राइटर है वो बताता है कि इसका मतलब क्या होता है। ये जो अर्थ जो विमर्श में लिखा होता है ये, ये श्लोक को व्याख्या उसको समझाने के लिए प्रयोग किया जाता है। ये जो नीचे के जो भी श्लोक विमर्श में आता है वो समझाने के लिए वो अर्थ होता है, लेकिन जो मेन संहिता का श्लोक होता है उसका हिंदी बस यहीं पे लिखा रहता है। जहाँ से विमर्श स्टार्ट हुआ इसका मतलब हुआ कि हम लोग अब ये जो सूत्रस्थान अष्टांग हृदय का श्लोक ना, ये और जगह का श्लोक जो व्याख्या किया जाएगा उसका मतलब ये होता है। तो आयु क्या होता है, तो आयु का मतलब होता है शरीर इंद्रिय सत्व संयोग जीवित धारी। मतलब जहाँ पे शरीर इंद्रिय सत्व आत्मा का संयोग होता है, जो जीवित रहता है, धारी होता है, उसको हम लोग आयु बोलते हैं। ठीक है, सेकेंड श्लोक देख लिए। फिर हम लोग देखते हैं यहाँ पे थर्ड श्लोक। थर्ड श्लोक जो सूत्र स्थान अष्टांग हृदय का जो फर्स्ट चैप्टर का जो थर्ड श्लोक है वो बता रहा है आयुर्वेद अवतरण, मतलब आयुर्वेद कैसे अपना भूलोक में आया। तो यहाँ पे बतलाया क्या गया है कि आयुर्वेद का सर्वप्रथम स्मरण ब्रह्मा जी को हुआ, उनको स्वयं ज्ञान हुआ।
उसके बाद प्रजापति को मिला। प्रजापति ने अश्विनी कुमार, दो अश्विनी कुमार थे, उनको दिए और अश्विनी कुमार को ये ज्ञान इंद्र को मिला। मतलब यहाँ पे जो देखने को आ रहा है तो सबसे पहले देखेंगे देवलोक। देवलोक देवलोक मतलब जो भगवान लोग हैं उनके पास सबसे पहले आयुर्वेद था और देवलोक से फिर भूलोक में आया। भूलोक का मतलब ये पृथ्वी। तो सबसे पहले देखेंगे देवलोक, तो देवलोक में ये ब्रह्मा जी, फिर उनसे दक्ष प्रजापति, फिर उनसे अश्विनी कुमार। अश्विनी कुमार दो भाई थे उनके पास। उसके बाद अश्विनी कुमार से ये सीधे आया इंद्र भगवान को, ठीक है। अब हम लोग चलेंगे भूलोक में, मतलब फिर धरती पे, धरती पे ये कैसे चलेंगे, तो, तो इंद्र ने इस प्रकार उपलब्ध आयुर्वेद का ज्ञान आत्रेय मुनियों को अवगत कराया। मुनियों ने इस से अग्निवेश को दिया और अग्निवेश ने आयुर्वेद को पृथक पृथक वर्णन किया। यहाँ पे एक चीज़ देखने को आता है, जो चरक संहिता है उसमें बताया किया गया कि सबसे पहले ब्रह्मा जी को स्मरण हुआ, ब्रह्मा जी से दक्ष प्रजापति को मिला, दक्ष प्रजापति का अश्विनी कुमार से मिला, अश्विनी कुमार ने ये ज्ञान इंद्र जी को दिया। फिर इंद्र जी से भूलोक से यहाँ से जो ऋषि थे, जो भरद्वाज ऋषि थे, वो गए भूलोक, देव सॉरी देवलोक। देवलोक में भरद्वाज ऋषि ने वहाँ से लेके आए। फिर भरद्वाज ने आत्रेय पुनर्वसु को दिया और फिर आत्रेय पुनर्वसु ने अग्निवेश को दिया। फिर अग्निवेश ने चरक ये सब जो उनके शिष्य थे उनको दिया। तो वहाँ पे वैसे मिलता है, लेकिन यहाँ पे भरद्वाज ऋषि का उल्लेख नहीं है। यहाँ पे सीधे आत्रेय मुनियों और आत्रेय मुनियों के बाद अग्निवेश का सीधे उल्लेख आ जाता है, ठीक है। फिर हम लोग देखते हैं चौथा श्लोक क्या बता रहा है। हम यहाँ पे ज़्यादातर हिंदी में समझाएंगे, लेकिन जो श्लोक इम्पोर्टेंट होगा उसको हम उस श्लोक को समझाएंगे, फिर उसको याद करने वाला होता है। फिर यहाँ पे आता है अष्टांग हृदय की महत्ता, मतलब अष्टांग हृदय की क्या महत्व है। तो बताया जाता क्या है कि जो अग्निवेश के द्वारा जो तंत्र जो थे, जो अग्निवेश भगवान थे, उनसे जो यहाँ भूलोक के थे वो ऋषि मुनि अग्निवेश, तो उनका जो भी बोले थे, जो भी उन्होंने पढ़ाया था, वो इधर उधर बिखरा हुआ था। फिर जो अष्टांग हृदय ग्रंथ जो Vagbhat ने उसको सब इकट्ठा किया। तो यही महानता क्या है कि अग्निवेश अग्निवेश के द्वारा रचित ग्रंथों के इधर उधर बिखरे हुए विषय के उत्तम सार भाग को अष्टांग हृदय नाम ग्रंथ का ग्रंथ जो है वो बनाया गया। मतलब जो भी इधर उधर बिखरे हुए थे वो सबको सबको इकट्ठा ये Vagbhat ने किया है। तो इन्होंने अष्टांग हृदय नाम का एक पुस्तक लिख रहे हैं। ये जो फर्स्ट चैप्टर है ये क्या है कि जितने भी ये अष्टांग हृदय में जितने भी स्थान है, जितने भी चैप्टर, ये सबका व्याख्या इसमें बताया गया है, ठीक है। ये था अप, अपना चौथा श्लोक। फिर हम लोग देखेंगे यहाँ से विमर्श स्टार्ट होता है। विमर्श मतलब ये उल्लेख किया जाता है। आता है अष्टांग आयुर्वेद। ये श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट, इसलिए हम लोग ये श्लोक को देखेंगे, यह सबको याद होना चाहिए। अष्टांग आयुर्वेद का मतलब होता है आयुर्वेद के आठ आठ अंग है। ये जब हम लोग संधि विच्छेद करेंगे तो अष्टांग का संधि जब विशेष करेंगे तो अष्टांग मतलब होता है अष्ट मतलब आठ, अष्टांग मीन्स आठ, और अंग मतलब उसका जो अंग है उसकी जो शाखाएं हैं। तो अष्टांग आयुर्वेद मतलब आयुर्वेद के आठ शाखाएं हैं। जो फर्स्ट आता है वो होता आता है काय, काय फिर आता है बाल, काय बाल ग्रह, फिर ऊर्ध्वांग, फिर शल्य, द्रंष्टा, जरा, विषाण। ये जो आठ आता है ये आयुर्वेद के अंग है, हम इसको समझाएंगे। अष्टांगानि तस्याहु चिकित्सा येसु संश्रिता। इसका अर्थ क्या होता है कि आयुर्वेद के आठ ही अंग है। सबसे पहले काय चिकित्सा, काय चिकित्सा मतलब होता है जो मेडिसिन जो वार्ड होती है, जो जनरल मेडिसिन होता है उसको बोलते हैं काय, जनरल मेडिसिन। फिर आता है बाल्य, बाल्य तंत्र को बोलते हैं हम लोग कि पीडियाट्रिक, जो बच्चों की जो चिकित्सा होती है वो बाल तंत्र कहा जाता है। फिर ग्रह, ग्रह मतलब होता है भूत चिकित्सा, इसमें हवन ये सब का वर्णन होता है। फिर ऊर्ध्वांग, ऊर्ध्वांग मतलब क्या होता है, शलाक्य, शलाक्य का अर्थ होता है कि हम लोग ईएनटी और ऑप्थेल्मोलॉजी जो आई का रिगार्डिंग होता है वो। फिर आता है शल्य, शल्य मतलब सर्जरी। फिर आता है द्रंष्टा, द्रंष्टा मतलब होता है कि विष चिकित्सा, विष की चिकित्सा की जाती है, जैसे सांप काट दिया ये सब। फिर आता है जरा, जरा मतलब ये रसायन का इसमें पड़ता है। रसायन का अर्थ होता है जैसे च्यवनप्राश हम लोग खाते हैं वो एक रसायन होता है, स्वस्थ रहने के लिए एक औषधि। फिर वृक्ष मतलब वाजीकरण, वाजीकरण का मतलब होता है कि संतान उत्पत्ति के लिए जो भी औषधि बताई गई है उसको वाजीकरण बोलते हैं। ये जरा में ये रसायन चिकित्सा का वर्णन किया जाता है, ठीक है। ये हम लोग अष्टांग आयुर्वेद देख लिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट श्लोक थी, ये आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। फिर आता है छठा श्लोक, त्रिविध दोष। जो तीन दोष कौन होते हैं तो हम लोग देख चुके हैं, त्रिदोष वात पित्त कफ, ये तीन प्रकार की दोष होती है। फिर हम लोग सेवेंथ श्लोक पे चलेंगे। जो सेवन श्लोक है, दोषों के शरीरस्थ स्थान, मतलब दोष शरीर में कहाँ कहाँ होते हैं। तो दोष शरीर में ये तीन जगह पे होते हैं, मतलब तीन उसका खंड में बताया गया। जो वात होता है वो नाभि से अधः भाग मतलब नाभि के नीचे होता है। जो पीत होता है वह हृदय और नाभि के बीच में होता है, और जो कफ होता है वह हृदय के ऊपर, ऊर्ध्व मतलब ऊपर, ये हृदय के ऊपर कौन सा होता है, कफ दोष होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट श्लोक, दोष अनुसार अग्नि के भेद। जो अग्नि के कितने भेद होते हैं, अग्नि का मतलब हुआ जो हमारे शरीर में जो अग्नि है, एक तेरह प्रकार की अग्नियाँ होती है, जाठर अग्नि, पंचमहाभूत और धातु अग्नि। तो वो की कैसे होती है अग्नि, तो अग्नि यहाँ पे देखेंगे वो जो तेरह प्रकार की अग्नि होती है उनका जो भेद देखते हैं तो वो हम लोग को निकल के आता है।
विषम अग्नि, तीक्ष्ण अग्नि, मंद अग्नि और सम अग्नि। इसका अर्थ क्या होता है? जो विषम अग्नि, जो वात दोष से जो प्रकोपित होता है वो विषम अग्नि होती है। विषम अग्नि मतलब कभी भूख लगेगा कभी नहीं लगेगा, विषम होती है, उसकी समान नहीं होती है। जैसे रात में भूख लग गया, कभी भूख लगती है कभी नहीं लगती, उसको विषम अग्नि कहा जाता है। तीक्ष्ण अग्नि मतलब होता है कि अग्नि बढ़ गई है, अग्नि क्या तीक्ष्ण हो गई है, बढ़ गई है, मतलब बहुत ही ज़्यादा भूख लग रही है। फिर आता है कफ दोष के कारण मंद अग्नि होता है। मंद अग्नि का अर्थ होता है कि अग्नि मंद हो गई है, मतलब कम हो गई है, मतलब भूख ही नहीं लग रहा है। फिर त्रिदोष के कारण वात पित्त को कफ जब तीनों समान में होते हैं तो सम अग्नि होती है, मतलब अग्नि बराबर होती है, प्रॉपर तरह से भूख लगती है। ठीक है, फिर हम लोग नेक्स्ट, नेक्स्ट श्लोक देखेंगे। ये प्राकृतिक निर्माण एवं भेद, प्रकृति कैसे बनती है, प्रकृति निर्माण कैसे होती है, मतलब क्या होता है, जब जन्म जब होती है उसके जब गर्भ जब धारण किया जाता है तो शुक्र आर्तव जब मिलता है उस समय जो दोष ज़्यादा प्रबल होते हैं वो उनकी प्रकृति हो जाती है। तो इस प्रकार से सात प्रकृतियाँ होती है, वातज पित्तज कफज, वातज पित्तज, वातज कफज, कफज पित्तज और सन्निपातज, ऐसे करके सात प्रकार की प्रकृतियाँ होती है। फिर यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट श्लोक आती है, वात के गुण, ये भी, भी आई है। वात का क्या गुण होता है, वात कैसा होता है, हम लोग वात पित्त का पढ़े तो अब हम लोग पढ़ते हैं वात का गुण क्या होता है। तो वात का गुण क्या होता है, तत्र रुक तत्र रुक्षो लघु शीत खर सूक्ष्म चल अनिल। ये जो गुण बताए गए हैं, ये बताए क्या गए हैं कि जो वात दोष होता है वो अनिल, अनिल वात का पर्याय होता है। ये कैसा होता है, रुक्ष होता है। जो वात होता है वो ड्राई होता है। जैसे ठंडियों में देखते हैं हम लोग की वात प्रकोप ज़्यादा होता है तो ठंडी में देखते हैं हम लोग की जो त्वचा होती है रूखी हो जाती है। वात जो होता है, वायु जो होती है वो लघु होती है, वायु जो होती है वो शीत होती है, जब हवा चलती है तो हम लोग को ठंडी लगने लगती है। ये जो होता है खर मतलब रफ होता है। फिर सूक्ष्म मतलब ये बहुत ही वायु जो होती है वो बहुत ही छोटी सूक्ष्म होती है। फिर चल वायु होती है वो चल गुण होती है, मतलब वो चलेवान होती है, यहाँ से वहाँ जाने वाला। फिर नेक्स्ट श्लोक देखते हैं पित्त के गुण। पित्त दोष के क्या गुण होते हैं? पित्त दोष के जो गुण होते हैं, पित्तम स स्नेह तीक्ष्ण उष्ण लघु विष्ण शरम द्रवम। जो पित्त दोष होता है, जो डाइजेस्टिव जूस होती है, डाइजेस्टिव जूस, वो कैसी होती है? वो तीक्ष्ण होती है। अग्नि कभी भी तीक्ष्ण होगी, उष्ण होगी, लघु होगी, विष स्मेली जो होती है, जैसे पित्त दोष जो बढ़ जाता है तो शरीर से स्मेल आने लगता है। फिर सर होती है, फिर द्रव मतलब जो लिक्विड होती है, जो भी पित्त से इंजाइम से कोरिलेशन किया जाता है, ये द्रव होता है, द्रव मतलब लिक्विड होता है। फिर कफ जो दोष होती है उसका जो गुण देखते हैं तो यहाँ पे स्निग्ध शीतो गुरु मंद श्लोक्ष्णो मृत स्तर कफ मतलब क्या होता है कि जो कफ दोष होता है वो स्निग्ध होता है, शीत होता है, गुरु होता है, मंद होता है, श्लक्ष्ण होता है और स्थिर होता है, स्टिकी होती है। मतलब ये जो टेबल, ये जो बुक का एक खासियत है कि इसमें हर एक श्लोक का इन्होंने समझाने के बाद टेबल बना दिया, तो आप लोग टेबल पूरा याद कर लीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर आता है संसर्ग और सन्निपात। संसर्ग, संसर्ग का अर्थ होता है कि दो दोष, जब अगर वात और पित्त मिल जाए दो दोष हो गया, जैसे पित्त और कफ मिल गए दो दोष है, उसको संसर्ग बोलते हैं। और सन्निपातज का अर्थ होता है तीन दोष एक साथ, जैसे वातज पित्तज कफज, जब तीनों दोष एक साथ रहे तो सन्निपातज, और तीन दोष में से दो दोष एक साथ हो, जैसे कफ और पित्त एक साथ हो उसको संसर्ग। जो धातुएं होती है वो सात प्रकार की धातुएं होती है, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मदा, सुख। ये जो धातु होती है, ये जो धातु होती है वो शरीर को धारण करती है। जैसे हम लोग खाना खाते हैं सबसे पहले रस धातु को निर्माण होता है, फिर उससे ब्लड बनता है, फिर मसल्स बनती है, फिर मेद, फिर अस्थि बोन, फिर मज्जा बोन मेरो, फिर शुक्र मतलब स्पर्म या आर्तो, ठीक है। फिर हम लोग देखेंगे शरीर के मल कितने होते हैं, मतलब शरीर के बाहर जो एक्सक्रीशन होता है वो कितने प्रकार के होती है, तो वो तीन मल होते हैं। कौन कौन से? मूत्र, यूरिन, पुरुष, पुरुष और स्वेद, ये तीन प्रकार की मल होती है। फिर हम लोग देखेंगे रस। रस का अर्थ होता है कि हम लोग जो खाना खाते हैं वो उसका स्वाद क्या होता है, तो ये षड रसात्मक बोलते हैं, छह रस होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय। इन्होंने जो Vagbhat ने बताया है मधुर, अम्ल, लवण, तीक्ष्ण, कटु, कषाय बताया, लेकिन जो चरक जो बताते हैं मधुर, अम्ल, लवण, कटु बताते हैं, फिर तीक्ष्ण बताते हैं, फिर कषाय बताते हैं। मधुर का मतलब स्वीट होता है, अम्ल मतलब सावर, लवण मतलब साल्टी, ये सब छह प्रकार के रस होती है, टेस्ट होती है। फिर हम लोग देखेंगे कि दोष वृद्धि के, दोष आदि के वृद्धि एवं क्षय हेतु, मतलब कैसे दोष की वृद्धि होती है, कैसे दोष का क्षय होता है। तो दोष, धातु, मल आदि की किन्हीं समान गुण धर्म वाले द्रव के सेवन, सेवन से इसकी वृद्धि एवं विपरीत गुण सेवन से इसका क्षय होता है। इसका अर्थ क्या होता है, हम लोग जो भी खाना खाएंगे, जो भी खाना खाते हैं, अगर वात दोष वाले अगर ज़्यादा आहार विहार करेंगे, मतलब रुक्ष आहार विहार करेंगे तो दोष बढ़ेगा। इसके विपरीत अगर आहार विहार करते हैं, मतलब क्या करते हैं, ठंडी ठंडी बस चीज़ें खाते रहेंगे तो ये वात बढ़ेगी। जो इसके विपरीत खाएंगे, मतलब जो उस खाएंगे तो उससे वात कम होगी। और, और मतलब होता है क्या, अगर समान मात्रा में खाएंगे तो ये सब दोष जो होती है वो बराबर होती है, ठीक है। फिर षड्रस आ गया। फिर हम लोग देखते हैं त्रिविध द्रव। द्रव क्या होता है, जो द्रव होती है वो समन द्रव, कोपन द्रव, स्वस्थ रही। द्रव क्या मतलब होता है, ड्रग्स। ड्रग्स जो होती है ना, दवाई जो औषध जो होती है ना, वो समन, समन मतलब बीमारी को कम करती है। कोपन मतलब कुछ जो, जो होती है वो बढ़ाती है, और जो कुछ होती है वो स्वस्थ रहित होती है, मतलब वो स्वास्थ्य को बनाए होती है। जो भी खाना खाते हैं वो जैसे बोलते हैं कि ये खाना खाओ तो मतलब वो दोष का कम करने वाला है। ये बोलते हैं ये खाना मत खाओ इस बीमारी, मतलब वो दोष को बढ़ाने वाला है। फिर बोलते हैं ये स्वस्थ हेतु ये खाना चाहिए, वो स्वस्थ हेतु। तीन प्रकार के द्रव्य होती है।
ठीक है, फिर हम लोग देखेंगे कि द्विविध वीर्य, वीर्य का अर्थ होता है जो भी खाना खाते हैं वो खाना नहीं तो गर्म होगा नहीं तो शीत होगा, ये इसका वीर्य होता है। खाने के बाद वो उष्ण होता है, जैसे बोलते हैं ये, ये गर्म खाना, ये खाने के बाद गर्मी करती है, ये खाने के बाद ठंडी करती है। तो वीर्य के हिसाब से हम लोग आयुर्वेद में देखते हैं। फिर हम लोग देखते हैं त्रिविध विपाक। त्रिविध विपाक का अर्थ होता है जो खाना खाते हैं उसकी तीन अवस्थाएं में जाती है। सबसे पहले जो हम लोग छह रस देखे थे, रस जो देखे थे मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय, तो जो खाने के बाद जो पचता है वो मधुर, फिर जो हम लोग मधुर रस का सेवन करेंगे और लवण रस का सेवन करेंगे, दो रस से सेवन से मधुर होता है। अम्ल रस का सेवन करेंगे तो अम्ल होगा, और कटु रस का विपाक का अर्थ हुआ कि कटु तिक्त कषाय, जब तीन रस का सेवन करेंगे तो कटु आता है। ठीक है, जो हम लोग रस पढ़े थे ना मधुर, अम्ल, कटु, तिक्त, कषाय, तो मधुर और लवण खाते हैं तो मधुर होते ही है विपाक, उसका उसका पाचन होता है। अम्ल रस खाते हैं तो अम्ल विपाक होता है, और कटु तिक्त कषाय अगर तीन रस का सेवन करते हैं तो उसका पचने के बाद कटु होता है। फिर ये जो श्लोक आ रहा है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये वाला श्लोक अठारह, ये बता रहा है बीस गुण क्या होते हैं। जो गुरुआदि गुण होते हैं वो बीस क्या होते हैं, गुरु, मंद, हिम, श्लक्ष्ण, स्निग्ध, श्लक्ष्ण, सांद्र, मृदु, स्थिरा। मतलब क्या होता है बीस गुण ये जो होते हैं, गुरु, लघु, स्निग्ध, सूक्ष्म, द्रव, सांद्र, शीत, उष्ण, मंद, तीक्ष्ण, स्तर, सर, मृदु, कठिन और विशद, पिच्छी, सलक्ष्ण, खर और स्थूल और सूक्ष्म, ये जो होते हैं बीस प्रकार के गुण होते हैं। ये बहुत ही जरूरत होती है, आगे जब हम लोग पढ़ेंगे तो इसका बहुत ही जरूरत पड़ती है, तो ये श्लोक इंपॉर्टेंट थे। फिर क्या आता है हम लोग जो नेक्स्ट देखते हैं क्या कि रोग और आरोग्य के कारण। रोग क्यों होता है, तो रोग का कारण काल, काल मतलब क्या होता है कि कौन सा ऋतु चल रहा है। फिर अर्थ, कर्म, इसका अगर हम लोग हीन, मिथ्या और अति योग करते हैं तो इस प्रकार से बीमारी होती है। हीन का अर्थ होता है कम, मिथ्या का अर्थ होता है ये काम नहीं करना चाहिए वही काम किए जा रहे हैं। अतियोग मतलब उसका कुछ ज़्यादा ही उपयोग करते हैं। तो इस प्रकार से काल का हीन योग, मिथ्या योग, अतियोग के कारण रोग की उत्पत्ति होती है। फिर पढ़ते हैं क्या रोग और आरोग्य की परिभाषा, मतलब रोग क्या होता है, तो दोषों की विषमता रोग और इन्हीं से समानता आरोग्य, मतलब जो वात पित्त कफ है अगर वो सामान्य है मतलब मीडियम है तो, तो आप आरोग्य मतलब आप ठीक है, लेकिन वात पित्त कफ अगर बढ़ और घट जाती है, विषम हो जाती है, तो इसको हम लोग रोग बोल देते हैं, इसी का हम लोग चिकित्सा करते हैं। फिर रोग की अधिष्ठान, ये जो रोग कहाँ अधिष्ठान मतलब कहाँ रहती है ये देखते हैं। तो, तो रोग जो होती है वो मानस रोग होती है। मानस रोग मतलब जो मानसिक रोग होती है रज और तम होती है, दो प्रकार की रोग होती है। एक मैं फिर इसको इस रोग की अधिष्ठान दो होती है, एक होती है शारीरिक, एक होती है मानसिक। तो शारीरिक में वात पित्त कफ आता है और मानसिक में रज और तम आता है, ठीक है, ये क्लासिफिकेशन होती है। फिर आता है क्या, रोगी परीक्षा। रोगी को परीक्षा कैसे करेंगे, कोई पेशेंट आया तो हम उसको कैसे जानेंगे कि उसको कौन बीमारी है, तो सबसे पहले उसको देखेंगे, उसको देखेंगे कि उसको त्वक कैसा दिख रहा है, वो चलने में कैसा चल रहा है। फिर उसको स्पर्श करते हैं। स्पर्श का मतलब होता है कि डॉक्टर देखते हैं स्टेथोस्कोप या हाथ से ये दबा के जैसे भी हम लोग देखते हैं हड्डी टूटा है या पेट में दर्द होता है तो वो पूछते हैं, वो स्पर्श। फिर प्रश्न, प्रश्न का अर्थ होता है कि हम लोग पूछेंगे हिस्ट्री कि तुमको क्या हुआ था, क्या खाना खाए थे, कहाँ दर्द हो रहा है, प्रश्न। ये तीन प्रकार से हम लोग बीमारी की जांच करते हैं। यह था रोगी परीक्षा, मतलब रोगी मतलब पेशेंट की परीक्षा था, तीन प्रकार से, दर्शन, स्पर्शन और प्रश्न। फिर देखते हैं रोग की परीक्षा, मतलब वो जो बीमारी हुआ है वो कैसा है, तो उसको हम लोग पूर्वरूप, पूर्वरूप का मतलब होता है कि बीमारी होने से पहले हमारे शरीर में कुछ लक्षण दिखने लगता है। जैसे मान लीजिए किसी को बुखार होना होना होगा तो सबसे पहले उसको थकान होने लगेगा, उसको खाने में मन नहीं लगेगा, वो उसको पूर्वरूप बोलते हैं। फिर रूप मतलब सिम्टम्स, सिम्टम्स का अर्थ हुआ कि बीमारी हो गई, बीमारी होने के बाद लक्षण दिखने लगा कि टेम्परेचर बढ़ गई, कुछ कुछ हो गया, उसको रूप बोलेंगे। फिर उपशय, फिर आप पैथोजेनेसिस मतलब संप्राप्ति। संप्राप्ति का अर्थ होता है कि वो जो बीमारी होती है वो सबसे पहले निदान सेवन मतलब होता है कि आ, हम लोग कोई खाना खाएंगे फिर दोष प्रकोप होगा, उसको हम लोग पैथोजेनेसिस बोलते हैं। फिर हम लोग देखते हैं देश के भेद। देश के भेद मतलब जो हम जो मौसम होती है, जो वहाँ की देश होती है, मतलब कोई भी राज्य है वो कैसा है, तो उस उसको हम लोग देश बोलते हैं। तो देश वो देखते हैं कि देश दो प्रकार की देखा जाता है, एक होती है भूमि, एक होती है देह। भूमि मतलब लैंड और एक होता है शरीर, ये भी एक प्रकार की देश है, हमारे शरीर भी देश है। अब आते हैं कि भूमि के प्रकार देखेंगे, ये जो भूमि है इसके प्रकार देखेंगे तो ये राज्य में देखते हैं कि कौन-कौन राज्य में कैसे कैसे प्रकार की भूमि होती है। तो ये तीन प्रकार की होती है, जांगल, अनूप और साधारण। साधारण देश का अर्थ होता है कि जहाँ पे गर्मी, ठंडी, बरसात सब होती है। जांगल देश का अर्थ होता है कि जहाँ पे मरुस्थल, जहाँ पे जैसे रेगिस्तान होती है उसको जांगल प्रदेश बोलते हैं। अनूप का मतलब होता है ठंडा प्रदेश और जहाँ पे जल ज़्यादा रहे, पहाड़ है, जलीय, उसको अनूप बोलेंगे, और जहाँ पे सब रहे उसको साधारण देश। तीन प्रकार की देश, देश होती है। फिर काल देखते हैं, काल क्या होता है, क्षण आदि लक्षण व्याधि अवस्था, ये जो होती है ये दो प्रकार की कालें होती हैं।
फिर आते औषध की द्विविध भेद। औषध कौन कौन प्रकार की होती है जो दवा खाते हैं? एक होता है शोधन। शोधन का अर्थ होता है जैसे हम लोग पंचकर्म करते हैं, हमारे शरीर से सीधे दोष को वात पित्त कफ होगा जो बढ़ा है उसको सीधा हम लोग निकाल देते हैं, उसको शोधन बोलते हैं। जैसे कि शोधन द्रव्य में हम लोग वमन कराते हैं, विरेचन कराते हैं, उसमें जो भी औषधि प्रयोग त्रिविध ये जो करते हैं वो शोधन द्रव्य होता है। एक होता है समन। समन मतलब खाना दवा खाएं और बीमारी को ठीक कर दिया, उसको समन बोलेंगे, मतलब बीमारी ठीक कर दिया। शोधन मतलब सीधे बीमारी को शरीर से ही बाहर निकाल दिया, शोधित कर दिया, उसको शोधन द्रव्य बोलते हैं। दो प्रकार की द्रव्य होती है। फिर शरीर दोष की परम औषधि कौन कौन होती है? तो जो वात दोष के लिए सबसे अच्छा होता है बस्ती। बस्ती का मतलब होता है एनीमा, या एनीमा तो बहुत कम बोलेंगे, बस्ती का बहुत ही बड़ा होता है। गुद मार्ग, एनल मार्ग, हम लोग मूत्र मार्ग, ये सबसे बस्ती देते हैं। उसके बाद की चिकित्सा ये बस्ती ये बहुत पूछी जाती है, ये भी आई है। पित्त दोष की चिकित्सा विरेचन, मतलब हम लोग विरेचन कराते हैं, मतलब मान लीजिए दवा खा के एनस से बीमारी को बाहर निकालते हैं। कफ दोष का मतलब वमन, जो हम लोग दवा देकर अगर वोमिटिंग करा रहे हैं उसको हम लोग वमन बोलते हैं। इसमें समनार्थ जो वात दोष का सबसे अच्छा होता है तेल, जो ठंडियों में सबसे ज़्यादा वात बढ़ता है, रुक्ष होती है तो उसको तेल है। पित्त के लिए घृत और कफ के लिए मधु, मधु मतलब शहद। फिर मनोदोष की परम औषधि, जो मानसिक दोष होता है उसकी परम धी धैर्य और आत्म आदि ज्ञान है, ठीक है। फिर हम लोग देखते हैं चतुष्पाद देखते हैं। चतुष्पाद क्या होता है कि जैसे कोई भी हॉस्पिटल है उसमें भिषक मतलब वैद्य मतलब डॉक्टर, फिर उसमें क्या होगा कि परिचारक मतलब उसमें जो भी नर्सेज रहेंगे, फिर उसमें औषधि रहेंगे, फिर उसमें रुग्ण मतलब जो बीमार हुआ वो व्यक्ति, चार हो गया चतुष्टय। तो इसके चार जो ये होते हैं, इनके चार चार लक्षण होते हैं, ये हम लोग के आयुर्वेद में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये तो ये जो चारों श्लोक अभी पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो भिषक का देखते हैं सबसे पहले पाँच चतुष्टय में देखते हैं चार चीज़ कौन कौन आता है। अभी हमने बताया था चिकित्सक, मेडिसिन, परिचारक मतलब नर्सेज और रोगी। तो सबसे पहले देखते हैं भिषक मतलब वैद्य के क्या गुण है। तो जो वैद्य होना चाहिए वो दक्ष मतलब शीघ्र शीघ्रकारी होना चाहिए, नहीं कि पेशेंट आ गया है और वैद्य जो है धीरे धीरे काम करे, ऐसा नहीं होना चाहिए। तीक्ष्ण शस्त्रार्थ मतलब जिसके गुरुमुख के शास्त्र का अध्ययन किया, ये मतलब वैद्य ऐसा होना चाहिए डॉक्टर जो पढ़ाई किया, ये नहीं कि किसी के पास जाके सीख लिया उसके पास डिग्री नहीं है। जैसे हम लोग क्या है कि हम लोग साढ़े पाँच साल पढ़ाई करते हैं फिर बीएमएस की डिग्री मिलती है। तो हम लोग अच्छे बैग, हम लोग गुरु के मुख मतलब गुरुजनों से विद्या ग्रहण कर रहे हैं, इसलिए क्लास डेली करना चाहिए। फिर जो वैद्य कैसा होना चाहिए वो दुष्कर्मा मतलब जिसकी कर्मा अभ्यास, ये सॉरी ये दृष्ट कर्मा, दृष्ट कर्मा मतलब जो डॉक्टर के अधीन रह के मतलब काम भी किया हो, मतलब सबसे पहले हम लोग पढ़ाई करते हैं फिर इंटर्नशिप किया हो, ये बता रहा है। फिर जो है जो मन और वचन से शुद्ध हो, मतलब डॉक्टर को अच्छा आचरण रखना चाहिए। फिर आती है औसत के चतुर्गुण। औसत कैसे प्रकार का होना चाहिए, तो बहुकल्प होना चाहिए, ये जो चार होती है बहुकल्प मतलब उसकी जो स्वरस मतलब उसका हम लोग क्वाथ बना सकते हैं, उसका स्वरस मतलब उसका जो क्या बोलते हैं, स्वरस का अर्थ होता है कि जैसे मान लें कि हम लोग कोई भी औषधि को अगर उसको घोंट के मतलब उसको निचोड़ के उसमें से जो रस निकालते हैं उसको स्वरस मतलब जूस ये बोला जाता है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं डायरेक्ट जो भिषक के गुण चार होते हैं, द्रव के चार गुण होते हैं। फिर उपस्थता का मतलब होता है नर्स, नर्स जो होती है अनुरक्त होनी चाहिए, सूची होनी चाहिए, दक्ष होना चाहिए, बुद्धिमान नर्स से होना चाहिए, नहीं कि किसी का दवा किसी को खिला दिए। फिर रोगी के गुण चार होते हैं, आड्य, भिषक्वस्य, ज्ञापक और सत्यवान होना चाहिए, ये रोगी के गुण होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट थे। फिर आते हैं व्याधि, व्याधि भी ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। व्याधि का मतलब क्या, कैसे प्रकार की व्याधि होती है, तो दो प्रकार की होती है, साध्य असाध्य। साध्य का मतलब होता है जो ठीक हो सकता है, असाध्य मतलब जो ठीक नहीं हो सकता। तो साध्य में भी सुख साध्य, कृत साध्य। सुख साध्य मतलब जो बीमारी आसानी से ठीक हो सकती है, और कृत साध्य मतलब जो कठिन से ठीक होती है। असाध्य मतलब एक असाध्य के दो भेद, या पे अनुक्रम, या पे मतलब जब तक दवाई खाओगे तब तक ठीक रहोगे, दवाई छोड़ दोगे बीमारी हो जाएगी, जैसे प्रेम में। अनुक्रमण मतलब उसकी चिकित्सा ही नहीं करना चाहिए, वो मरने वाला अवस्था के अनुक्रम बोलते हैं। फिर हम लोग इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट आता है सुख, सुख साध्य व्याधि का लक्षण क्या होता है, मतलब जो आसानी से ठीक होने वाला में क्या रहेगा कि जो दे और सर्व औषध क्षम हो, मतलब अर्थात चिकित्सा में प्रयुक्त सभी विविध आदि सहन करने की सक्षम हो, मतलब पेशेंट जो होना चाहिए वो बलवान होना चाहिए, ठीक है। फिर इसमें हम लोग देखेंगे कृत साध्य व्याधि का क्या लक्षण है, मतलब जो शास्त्र मतलब ऑपरेशन से ठीक होने वाला चीज़ होता है। फिर यहाँ पे मतलब ऐसा बीमारी जो जब तक दवा करेंगे तब तक ठीक रहोगे उसको यहाँ पे बोलते हैं। फिर अनुक्रम मतलब जब तक इसकी तो चिकित्सा ही नहीं करना चाहिए, बहुत ही कॉम्प्लिकेशन हो जाती। फिर त्याज्य रोगी जो राजा और वैद्य से द्वेष रखता हो, वैद्य का बात नहीं मानता, उसको त्याज्य मतलब उसकी चिकित्सा नहीं करनी चाहिए। ये हम लोग की जो अष्टांग हृदय के सूत्र स्थान थे, ये सब चैप्टर थे। फिर हम लोग इसमें देखते हैं कि ये क्वेश्चंस आते हैं कि ये जो जितने स्थान है, सारे स्थान, विमान स्थान, जो भी चिकित्सा स्थान है, ये इसमें कौन कौन सा चैप्टर है, कितनी चैप्टर है, ये सब इसमें इंपॉर्टेंट होती है। सूत्र इसमें अष्टांग हृदय में छः स्थानें होती है, सूत्र स्थान, शरीर स्थान, निदान स्थान, चिकित्सा स्थान, कल्प सिद्धि स्थान, उत्तर स्थान, ये जो छः प्रकार के स्थान होते हैं। और इसमें कितने कितने चैप्टर है, तीस, छः, सोलह, बाईस, ये जो होते हैं, छः, चालीस, ये चैप्टर है, एक स्थान में इतने चैप्टर होती है। फिर कभी कभी पूछ लेता है कि अष्टांग हृदय में कुल कितने चैप्टर है, तो ये थर्टी सिक्स, सोलह, ये सबको ऐड करेंगे तो जितने भी चैप्टर बनेंगे वो उसका आंसर होता है। तो आप लोग को जो भी दिक्कत हो या जो भी समस्या आ रही हो पढ़ाई में, हमारे कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं। धन्यवाद।